आहीं एकले सोल भी चलते हैं The bus fare and train fare of a place from Kolkata where rupees 20 and rupees 30 respectively train fare has been increased by 20% and the bus fare has been increased by 10% The ratio of new train fare to new bus fare is 11 is to 18, 18 is to 11, 5 is to 3, 3 is to 5 question को समझ लेते हैं पहले bus fare and train fare of a place from Kolkata ठीक है Kolkata से एक जगा जाने का bus fare कितना है 20 है train fare 30 है ठीक है यहाँ पर बोल रहा है bus fare 20 है और train fare 30 है अब यह क्या कहरे है train fare जो है उसको बढ़ा दिया है 20% has been increased to 20% और bus fare जो है उसको 10% बढ़ा दिया है हम यहाँ बता है नया train का जो fare है और नया bus fare है उसका ratio किया है आईए इसको करते है ठीक है तो दो चीज मैंने यहाँ लिख दी है आपने देखा bus और train ठीक है train का fare का goose increase हो थीक है तो यहाँ पर हम पहरले लिख रहेते है पिसारइन लिए दिदेघ है को इसीन लेगी क्या चीज़ बाढ़री है तो यहाँ पेop बंटी परसंट तो 10 त्पर्संट में वोलिए टिक तरेग से Office kay प्षिर्द्य का ता स्साली समें प्षेकर सानकी करते छा ऐंगेको तो बस का कितना बढ़ा है 10% बढ़ा है तो पहले 20 था 20 का 10% मेंज 2 रुपीस बढ़ ग़े हैं तो 20 फेर टू रुपीस बढ़ ग़ता है अब नए फेर कितना हो गया बस का बस पहले 20 था दो रूपर बढ़ गया कितना हुआ 20 प्लस टू यह वाला टू जूड़ गया तो 22 उसी तरीके से ट्रेंड का फियर कितना हो गया 30 था पहले उसमें 6 रूपर और जूड़ गया 20 परसंट इंक्रीज वा मिंस 6 रूपर इंक्रीज वा तो 30 का 6 बढ़ा तो 36 तो प्लस 36 36 अब यहां पर हमारे पास यत सब जो दोनोंनों आया ट्रेंट न फेर आ गया और यह नया बस आर हम यही तो रेशियो बत पहले हम देखेंगे किस का रेशियो में नया बस वाले में एंसर हैगा ठीक है बस टू ट्रेन में लेकिन ट्रेन टू जो हमारा एंसर क्या है 18 इस्टू 11 क्यों क्यों क्यूंकि ट्रेन इस्टू बस का जो रेशियो है वो सही करम में आपको लिखना है तो ट्रेन फिर इस्टू न्यू बस फिर किना थर्टी सिक्स ट्रेन का फियर इसी वो कर्स्पॉंड करके लिखे और वस का फियर 22 इसके साथ एक जैसे लिखे ताकि आपको कहीं एंसर गलत ना हो जाए क्योंकि दोनों टैप के एंसर दिया है इसको फॉर्दर टू से डिवाइट कर लेंगे आप तो कितना हो जागा तो थर्टी सिक्स को टू से डिवाइट करेंगे तो 18 और 22 को टू से डिवाइट करेंगे तो 11 तो 18 इस्टू 11 आपको ओप्चन भी ठीक है तो यहां पर ध्यान देना है थोड़ा से क्वेश्टन है इजी लेहिए अपर हो जकता आप 20 का 20 परसन निकाल दें अथ थर्ट रश्क